आज मैं आपको बताने वाली हूँ भगर आलू किचडी वोबी टेस्टी एंड स्पाइसी तो चलिए मेरे साथ यह देखे मैंने सारा इंग्रीडियंस निकाल के रखा हुआ है तो आप लोग भी से नोटिस कर लीजिए तो चलिए हमने कुकर गरम करने रखे दिया था जिसमें मैंने दो टेबल स्पून टेल डाला है और उसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा कटा आलू ऐसे हम अच्छी तरीके से मतलब फ्राइ कर लेंगे पकाना नहीं ऐसे से फ्राइ करना है ताकि इसमें कलर शड़ जाए तैन उसमें हम दालेंगे मुंपली जितना आपको इस तरीके का दिख रहा है सबसे लास्ट में हम डालेंगे जीरा हाफ चोटा चमच डाल सकते है और इसमें डालेंगे एक लाल मिर्च लाल मिर्च से प्लेवर के लिए डल रहा है आप लोग अगर चाहे तो डाल सकते अधर वाइस से स्केप कर सकते तो देखे कुछी इस तर अधर नमक और शक्कर तो देखे इसे कुछ इस तरीकी का हमने मिक्स कर लिया है मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल रहे हैं भगर भगर को मैंने धोके रख दिया था 2-3 सेकेंड पहले आप इसे धोके नहीं रखिएगा तुरंत भी आप धोके रख सकते हो मतलब तुरंत धो अगर डालेंगे तो यह फिर कुछ अलग सालगता है इसलिए पहले भूंज ले देन पिर पानी डाले तो देखे मैंने हाफ कब भगर लिया था तो मैं इसमें डालूंगी उसका डबल एक कप पानी और मैं हाफ कब एकस्टा इसले डाल रहे हूं कि मैं यह थोड़ा गीली ब दाल रहे हूं फिर आधा निम्बू आपको जितना खटा अगर खाना हो तो आप एक लेमन भी इसमें डाल सकते हैं तो देखे मैंने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिए मिक्स करने के बादे से एक सीटी के लिए हम रख देते हैं दन हम करते हैं इसमें चट्ट मतलब रा हैं जीडे के से घ्राइंडर कर लिया था इसमें हम डालेंगे हाफ कप पानी आप चाहे तो जितना ठीक अगर चाहे तो आप पानी नहीं बीर ऐल सकते हो मुझे थोड़ा लिक भीट जादा चाहे था इसलिए मैंने हाफ कप पानी डालाbilir है तो आप अपने अंदास से देख मैं अब तड़के की तैयारी जो में नालेंगे तो इसमें मैंने डाला है जीरा हर इमिर्च और पर्टका कुछे डीचित चुका है तो दिखे कितना तेस्टी सा लग रहा है और यह खाने में भी बहुत अच्छा लगता है तो आप लोग इसे ज़रो ट्राइ करीगा तो चलिए हमारी एक सेटी कंप्लिट हो चुकी है और हमारी की चुड़ी भी रेडी हो चुकी है तो देखिए कुछ इस तरीके की दिखरी है यह स्पाइसी सी एकदम टेस्टी सी तो आप लोग भी से ज़रो ट्राइ करिएगा और मुझे कमेंट से बताइगा कि यह कैसा लगा मैं मिलती हो आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई जैसा ही राम और अपना ध्यान रखिए